फ्रेंड, जो चैप्टर हमारा चल रहा है वह पार्टनरशिप फंडामेंटल। पिछली क्लास में हमने 43 क्वेश्चन तक कंप्लीट कर लिए थे और आज की क्लास में हम 44 और 45 क्वेश्चन को ट्राई करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन क्या कहता है 44, C and D are partner in a firm. C has contributed 1 lakh and D 60,000 as capital. Interest is payable 6% and D is entitled to a salary of 3,000 per month. दो पार्टनर है सी और डी। सी ने कंट्रीब्यूट किया 1 लाख और डी ने कंट्रीब्यूट किए हैं 60,000। इंटरेस्ट जो उनको मिलना है वो 6% प्रति वर्ष के हिसाब से मिलना है। और डी को क्या मिलना है? इंटरेस्ट दोनों को मिलना है, लेकिन सैलरी सिर्फ डी को मिलनी है, सी को नहीं मिली, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा हो D is entitled to a salary. D को सैलरी मिलेगी 3,000 पर मंथ, यानी पूरे साल की कितनी मिलेगी? 36,000। तो इस क्वेश्चन में कहीं पे भी बताया नहीं हुआ है कि भाई कब बिजनेस शुरू हुआ है, कब से पैसे दिए हुए हैं फर्म में, या कब से कैपिटल कंट्रीब्यूट किया उन्होंने, तो ये डेट मेंशन नहीं है। तो हम ये एज्यूम करके चलेंगे कि बिगिनिंग से ये 1 अप्रैल से ही ये बिजनेस शुरू चल रहा है, पूरे साल का इंटरेस्ट हम देंगे। आगे क्या है, in the year ended 31 March 2020 the profit was 80,000 before interest and salary. तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ पिछली क्लासेस में, जब क्वेश्चन में प्रॉफिट वर्ड यूज़ किया हो तो इसका मतलब ये होता है, ये वो प्रॉफिट होता है जिसमें एक्सपेंसेस माइनस ना हुए हों, यानी कि पीएनएल के एक्सपेंसेस माइनस नहीं हुए हैं। तो हमें पीएनएल के एक्सपेंसेस माइनस करेंगे और तो जाके हम नेट प्रॉफिट पे पहुंचेंगे, जो कि हमें चाहिए होता है P&L appropriation account बनाने के लिए। हमें कौन सा प्रॉफिट चाहिए होता है? नेट प्रॉफिट, जिसमें से सारे खर्चे माइनस हो रखे होते हैं और सिर्फ पार्टनर्स की ही एक्सपेंसेस या पार्टनर की पेमेंट ही बची होती है, वो हमें चाहिए होता है। तो क्वेश्चन में नेट प्रॉफिट वर्ड यूज़ नहीं किया है, प्रॉफिट बोला है खाली, तो इसमें एक्सपेंसेस हमें माइनस करने चाहिए जो नॉर्मली फर्म में होते हैं, salary to employees, water expenses, staff welfare, electricity expenses extra, ऐसे जो पीएनएल में आते हैं नॉर्मली। लेकिन इस क्वेश्चन में प्रॉफिट वर्ड यूज़ किया तो है, लेकिन अदर एक्सपेंसेस बताए भी नहीं हुए, तो यानी कि हम इसी को ही नेट प्रॉफिट मानेंगे कि अदर एक्सपेंसेस नहीं है तो कहाँ से माइनस करेंगे। तो प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट वही सेम हो गया। वैसे ये दोनों अलग अलग होते हैं। अगर यहाँ पे प्रॉफिट वर्ड यूज़ हो रखा है और यहाँ पे कोई एक्सपेंसेस दिया होता पीएनएल का इस क्वेश्चन में, तो हम वो माइनस करके नेट प्रॉफिट लिखते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में दिया नहीं हुआ है तो ठीक है भाई, ये हमारा नेट प्रॉफिट है। और ये नेट प्रॉफिट कौन सा है? 80,000 बिफोर इंटरेस्ट एंड सैलरी, यानी पार्टनर की सैलरी और पार्टनर का इंटरेस्ट माइनस नहीं हुआ है, और हमें तो वही चाहिए होता है, क्योंकि P&L appropriation account बनाते ही क्यों है? P&L appropriation account बनाते ही इसलिए ताकि हम पार्टनर्स को क्या क्या दे रहे हैं उसका ब्यौरा उसमें दिखा सकें। तो चलिए क्वेश्चन को करते हैं। तो पहले ही मैंने इसका फॉर्मेट बना रखा है, ये एडिशन 2020 बुक से हम कर रहे हैं। तो जो जो क्वेश्चन में हमें दिया हुआ हम सीधा सिंपल सपोर्ट करते हैं। क्वेश्चन में प्रॉफिट दिया हुआ है तो सबसे पहले बाय नेट प्रॉफिट बिफोर एप्रोप्रिएशन, बंटवारे से पहले प्रॉफिट का, यानी पार्टनर्स को कुछ भी बांटने से पहले हमारे पास प्रॉफिट कितना है, 80,000। फिर हम पार्टनर्स को इंटरेस्ट देंगे, interest on capital, to interest on capital, क्योंकि दोनों पार्टनर्स को मिल रहा है तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हम यहाँ पे लिख के सीज कैपिटल अकाउंट और डीज कैपिटल अकाउंट हम यहाँ पे ऐसे लिखेंगे। तो भाई कितना इंटरेस्ट मिलेगा, मैंने बोला था कि पूरे साल का इंटरेस्ट निकालेंगे क्योंकि हमें डेट मेंशन नहीं है। जो 6 महीने का कॉन्सेप्ट होता है वो ड्राइंग के लिए होता है, कैपिटल के ऊपर ऐसा कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं है। तो हम पूरे साल का मान के 6% का निकाल लेंगे तो कितना आएगा यहाँ पे 6,000 आएगा पूरे साल का। और उसका कितना है 12 महीने का, 60,000 डी ने दिया है, इसका 6% निकालेंगे 12 महीने का तो कितना आएगा 3,600, ये हमने लिख दिया। फिर बोल रहे हैं कि टू डीज, डी को क्या मिल रही है, सैलरी मिल रही है, तो एक ही पार्टनर जिसको सैलरी मिल रही है तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे वर्ड डीज कैपिटल अकाउंट और ब्रैकेट में डाल देंगे सैलरी। तो यहाँ पे अगर दोनों पार्टनर को मिल रही होती हम क्या डालते, टू सैलरी और फिर डालते सीज कैपिटल डीज कैपिटल, लेकिन एक ही बंदे को मिल रही है, एक ही पार्टनर को मिले तो डीज कैपिटल अकाउंट लिख देंगे और ब्रैकेट में सैलरी डाल देंगे। सैलरी कितनी मिल रही है, 3,000 पर एनम के हिसाब से, पर मंथ के हिसाब से, तो कितना हो गया 36,000। अब ये हमारा आ गया टू प्रॉफिट ट्रांसफ़र टू। अब हमारा जो प्रॉफिट ट्रांसफ़र करेंगे हम, टू नहीं लिखेंगे, टू लिख दिया एक बार। टू प्रॉफिट ट्रांसफ़र किस पे करना है, C's capital account D's capital account. ये क्वेश्चन आसान है, आप खुद भी कर सकते थे, लेकिन मैं इसलिए करवा रहा हूँ क्योंकि मैंने बोला कि मैं आपको एक ही क्वेश्चन करवाऊंगा, तो जिन बच्चों के क्वेश्चन आता है वो अपना अगला क्वेश्चन ट्राई कर लें, नहीं तो जिनको क्वेश्चन देखना है तो देख के वो कर सकते हैं। तो भाई देखो 80,000 में से 80,000 फर्म की प्रॉफिट है, उसमें से 6,000 दे दिया उन्होंने सी को इंटरेस्ट और 3,600 इसको दे दिया डी को, और फिर सैलरी दे दी 36,000 इसको, तो 34,400 बचे। अब इसमें कोई भी रेशियो नहीं दी हुई है, और जब फर्म कोई भी रेशियो नहीं देती तो आपने पढ़ा था इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 में लिखा हुआ था, जिसके रिगार्डिंग कुछ ना लिखा हो उसके ऊपर इंडियन पार्टनरशिप एक्ट लगेगी। और इंडियन पार्टनरशिप एक्ट में क्या बोला था कि अगर आपको एग्रीमेंट में प्रॉफिट कैसे शेयर करना लिखा तो कैसे शेयर होगा, 1:1, 1:1 के हिसाब से, 1/2 1/2, क्योंकि दो ही पार्टनर है, इसको डिवाइड कर देंगे ऐसे, तो आया 17,200 और 17,200, ये हमारा आ गया 80,000 और ये भी हमारा आ गया 80,000। तो क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया, 80,000 80,000। तो चलिए अगला क्वेश्चन ट्राई करते हैं। अगला क्वेश्चन है 45 है, थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन है, इसको ध्यान से पढ़ेंगे और क्वेश्चन को करेंगे। 45 क्वेश्चन एडिशन 2020 का। Amit and Vijay started a partnership business on 1 April। इस क्वेश्चन में हमें डेट मेंशन है कि बिजनेस कब शुरू हुआ है, तो अच्छी बात है। पिछले क्वेश्चन में मेंशन नहीं थी, हमें एज्यूम करना पड़ा था कि शुरुआत से इंटरेस्ट है। The capital contribution were 2 lakh and 1,50,000 respectively. 2 lakh किसकी कॉन्ट्रीब्यूशन है, 1.5 लाख किसकी, यानी पूरे साल का इसके ऊपर 2 लाख का, इसको 1.5 लाख का इंटरेस्ट मिलता होगा। पार्टनरशिप डीड में क्या क्या लिखा हुआ है कि इंटरेस्ट मिलेगा 10% का, चलो ठीक है। अमित को मिलेगी सैलरी पर मंथ और विजय को मिलेगी 2,000, इसको विजय को मिलेगी 3,000 पर मंथ, ठीक है, अच्छे दोनों को सैलरी मिल रही है। Profit are to be shared in 3-2, यानी प्रॉफिट की रेशियो भी दी हुई है। हमने पिछले क्वेश्चन में नहीं मेंशन थी तो हमने इक्वल मानी थी, इस क्वेश्चन में हमें 3-2 की रेशियो बोली हुई है, अच्छी बात है। नेट प्रॉफिट क्वेश्चन में पहले ही मेंशन है नेट प्रॉफिट, तो इसका मतलब क्या है, सारे खर्चे माइनस करके हमें P&L appropriation में बंटवारे के लिए प्रॉफिट दिया हुआ है। अगर यहाँ पे P&L का कोई भी एक्सपेंस शो होता, मान लो यहाँ पे लिखा होता कि expenses of salary to employees amounted to 50,000 और ये नेट प्रॉफिट इतना लिखा होता, तो हम P&L 2,16,000 में से 50,000 माइनस नहीं करते, हम ये मान के चलते, ये माना जाता कि वो माइनस हो के ये वैल्यू है। क्यों? यहाँ पे नेट प्रॉफिट बोला हुआ है और नेट प्रॉफिट तो तभी निकलता है माइनस हो रखा हो। कभी कभी क्वेश्चन में ऐसे भी लिख देगा net profit before salary to employees, यानी सैलरी एम्प्लॉयज़ को जो दिए वो माइनस किए करने से पहले हमने नेट प्रॉफिट है, तो क्वेश्चन में नेट प्रॉफिट वर्ड यूज़ करेगा, लेकिन वो पहले ही बता देगा भाई देखो ये नेट प्रॉफिट में से हमने वो वाला खर्चा PN का माइनस नहीं किया हुआ, तो हम वो माइनस करेंगे, क्योंकि स्पेसिफिकली वो बता रहा है कि नेट प्रॉफिट है लेकिन खर्चा माइनस करना रह गया तो माइनस करो। अगर क्वेश्चन में नेट प्रॉफिट दे दे और एक्सपेंस अलग से बताए तो इसका मतलब ये कि वो माइनस हो रखा है। तो चलिए करते हैं question. Interest sorry net profit कितना है, 2,16,000। Interest on drawing amounting to 2,200। इन्होंने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हमें बता दी कि भाई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग अमित के लिए इतनी है और 2,500 विजय के लिए। जो इंटरेस्ट एंड ड्राइंग है वो फर्म के लिए प्रॉफिट का काम करती है, फर्म के लिए वो क्या है, इनकम है। जो आप ड्राइंग करते हो उसके ऊपर वो इंटरेस्ट आपसे ले रही है। तो इंटरेस्ट एंड ड्राइंग का मैं कॉन्सेप्ट करवा चुका हूँ आपको। तो 2,200 उसने ली और 2,200 अमित से ली और 2,500 विजय से ली। हमें P&L appropriation account बनाना है। तो क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 45 था ये। दिया क्या हुआ हमें, बाय P&L appropriation account 2,16,000 का प्रॉफिट दिया हुआ है, नेट प्रॉफिट।
Sorry before profit before appropriation, appropriation और लिख दिया, प्रॉफिट बिफोर अप्रोप्रिएशन कितना है, अप्रोप्रिएशन कितना है 2,16,000। कभी भी फर्म यहाँ पे पैसे अपने लेके आती है और यहाँ पे बंटवारा करती है पार्टनर्स के बीच में, और फर्म कभी भी पैसे बांटने से पहले क्या करती है, सारे पार्टनर से जो भी पैसे उसे लेने होते हैं वो लेती है। पार्टनर खड़े हो गए प्रॉफिट लेने के लिए, सैलरी कमीशन इंटरेस्ट की फॉर्म में प्रॉफिट लेने के लिए पार्टनर खड़े हो गए, तो फर्म क्या बोलेगी, क्योंकि फर्म के हिसाब से हम अकाउंटिंग कर रहे हैं, पार्टनर के हिसाब से नहीं, तो फर्म क्या बोलेगी, भाई देखो मेरे पास 2,16,000 है, मैं बंटवारा करूँगी, सैलरी दूंगी, कमीशन दूंगी, इंटरेस्ट दूंगी और प्रॉफिट का हिस्सा दूंगी, लेकिन उससे पहले मेरा जो हिस्सा, मेरे को जो पैसे मिलने चाहिए पूरे दो, सारे पैसे मेरे को दो एक साथ, ताकि मैं फिर बंटवारा करूँ। तो कहते कौन से पैसे दूँ, कहते भाई हमें इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग दो, आपने ड्राइंग की थी और हमने अपने आर्टिकल्स या हमने पार्टनरशिप डीड में लिखा हुआ है कि इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग आपको देना पड़ेगा। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कौन दे रहा है, क्वेश्चन में दिया हुआ है कि इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग दे रहे हैं पार्टनर्स, और किसको मिलेगी ये, फर्म को, और फर्म की इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग क्या होगी, इनकम। सी कौन partner, Amit, Amit's capital account, यानी उसके कैपिटल अकाउंट से निकाल के अपने अकाउंट में डाल रहा हूँ, विजय's कैपिटल अकाउंट। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि एक फर्म ले रही है पार्टनर से, तो हम कैपिटल वर्ड यूज़ कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं हम, इसलिए कर रहे हैं, कभी भी फर्म पार्टनर से कैश में कोई चीज़ नहीं लेती, ना कैश में देती है, सिवाय ड्राइंग कैश में वो लेके जाता है पार्टनर, और इंट्रोड्यूस जो पैसे करता है यानी जो कैपिटल वो लेके आता है वो कैश में होता है। इंटरेस्ट या इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल यहाँ पे मिलता है, सैलरी, कमीशन या प्रॉफिट का हिस्सा वो क्रेडिट होता है, वो आपके अकाउंट को बढ़ा दे। जैसे बैंक में हमारा अकाउंट, जैसे हमें इंटरेस्ट मिलता है बैंक में, तो हमें फ़ोन करके ये नहीं बोलते कि भाई आ जाओ इंटरेस्ट ले जाओ, वो हमारे अकाउंट में डाल देते हैं, क्रेडिट करते हैं। वैसे ही हमारे अकाउंट में ये फर्म के पास हमारा कैपिटल अकाउंट चल रहा होता है, उसमें वो पैसे निकालते हैं डालते हैं। बैंक में अगर आपके बैंक चार्जेस लग गए हैं, कोई पेनल्टी लगी है, तो वो आपके अकाउंट से माइनस कर लेते हैं, आपके से ये नहीं बोलते घर से पैसे लेके आओ कैश में। वैसे ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे है, वो आपका अकाउंट फर्म के पास चल रहा है तो अकाउंट में डेबिट करेंगे या अकाउंट में वो क्रेडिट करेंगे। तो भाई आपके अकाउंट से वो पैसे निकाल के अपने पास ले रहे हैं, कितना, 2200 और 2500, तो टोटल कितना हो गया ये, और तो कुछ है नहीं, 2,16,000 प्लस 2200 प्लस 2500, ये बन गया हमारा 2,20,700। फिर अब फर्म के पास सारे पैसे आ चुके हैं, अब फर्म बंटवारा करेगी। फर्म कैसे बंटवारा करेगी, सबसे पहले देगी वो इंटरेस्ट, To interest on capital, दो पार्टनर को देना है तो वर्ड लिखेंगे to interest on capital, Amit's capital account 10% का है, उसने 2 लाख दिए थे शुरुआत में, यानी पूरे साल का कितना मिलेगा उसको 20,000। विजय's कैपिटल अकाउंट उसने दिए थे 1.5 लाख, 10% के हिसाब से पूरे साल का कितना मिलेगा 15,000। अगर कम दिनों के लिए दिए होते 6 महीने के लिए तो 6 महीने का इंटरेस्ट मिलता। अब वो इंटरेस्ट के बाद आएगी बारी सैलरी की। ऐसे ही काम चलता है, इंटरेस्ट फिर कमीशन फिर सैलरी का, इंटरेस्ट कमीशन फिर सैलरी। कमीशन की कोई बात नहीं है, सैलरी मिल रही है। To salary account, interest on capital account लिख दिया। सैलरी अकाउंट लिखने के बाद या सैलरी लिखने के बाद यहाँ लिखेंगे हम, क्योंकि दोनों पार्टनर्स को मिल रहा है तो Amit's capital account, Vijay's capital account, उसको मिल रहा है 24,000 यानी 2 and 2,000 per month, और इसको मिल रहा है 3,000 पर मंथ, तो इसका कितना होगा 36,000। अब मिल रहा है प्रॉफिट। अब प्रॉफिट का बंटवारा करना है, to profit transfer. Profit transfer कैसे करना है, 3:2 की रेशियो में। Amit capital account, Vijay's capital account. तो भाई देखो 2,20,700 हमारे पास था टोटल फर्म के पास, उसमें से 20,000 उसने अमित को कैपिटल इंटरेस्ट दिया, 15,000 इसको दिया, फिर सैलरी बांटी 24,000, 36,000। अब उसके पास पड़े हैं 1,25,700। वर्किंग में करना होता है लेकिन मैं यहीं पे कर रहा हूँ ताकि बार बार मुझे पेज ऊपर नीचे ना करना पड़े। इतने पैसे उसने बांटने ये प्रॉफिट, और इसी की रेशियो दी है 3/2। क्वेश्चन में लिखा हुआ है ना, profit are to be shared in the ratio. और प्रॉफिट कौन सा होता है, बचा हुआ प्रॉफिट, सारा खर्चा करने के बाद ये प्रॉफिट बचा है 3:2। तो 1,25,000 का 700 का 3 डिवाइड बाय 5 कितना हो गया 75,420, और दूसरा कितना हो गया 120, सीधा ही माइनस कर देते हैं 50 50,280। अभी हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया पूरा का पूरा। तो क्वेश्चन में कैसे फर्म पहले पहले पूरे पैसे इकट्ठे करती है, वो प्रॉफिट P&L में जो भी एक्सपेंसेस होते हैं उनको माइनस करने के बाद प्रॉफिट यहाँ पे लेके आती है। जो उसे पैसे पार्टनर से लेने होते हैं सबसे पहले उसको कलेक्ट करते हैं, फिर बंटवारा करती है, और फिर उसके बाद लास्ट में प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में दे देती है। ये क्वेश्चन हमारा हो गया। आज के लिए बस इतना ही। बाकी क्वेश्चन अगली क्लास में करेंगे। Thank you.